सभी दोस्तों को नमस्कार, मैं हूं एसके भट्ट, एक बार फिर से आपका अपने चैनल एजुकेशन पर आपका स्वागत है। जी हां दोस्तों, आज गणित फिर से ले गए हैं HTET 2022 से संबंधित। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, HTET 2022 के रिजल्ट से पहले बायोमेट्रिक लिस्ट निकाली गई थी, जिसमें 16 और 17 दिसंबर का टाइम दिया गया था Biometric Verification के लिए। लेकिन कुछ साथी अभी भी ऐसे हैं जिनकी Biometric Verification नहीं हो पाई है। जी हाँ दोस्तों, हमने एक टेक्स्ट मैसेज पोस्ट डाली थी अपने चैनल पर और उस पर केवल सात कैंडिडेट्स के ऐसे मैसेज आए हैं जिनका Biometric Verification अभी भी नहीं हुआ है। जी हाँ दोस्तों, उनके लिए ये वीडियो लेके आए हैं, उनके अभी सभी डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। अगर फिर भी आपकी कोई क्यूरी रहती है तो आप मुझे कमेंट्स करिएगा, मैं तुरंत उसका जवाब देने की कोशिश करूँगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलो दोस्तों, आज वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, HTET 2022 की जो Biometric Verification हो गई है और कुछ कैंडिडेट्स की जो बची हुई है उन्हें भी घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि दोस्तों अगर HTET 2022 के एग्ज़ाम के रिज़ल्ट में अगर थोड़ा और टाइम लगता है तो उन्हें दोबारा मौका दिया जाएगा। अगर जल्द ही रिज़ल्ट आने वाला है, 20 तारीख 21 तारीख के आसपास अगर उनका रिज़ल्ट आने वाला है तो फिर उन्हें बायोमेट्रिक का अभी मौका नहीं दिया जाएगा। पहले उनका रिज़ल्ट आएगा और रिज़ल्ट में उनका विदहेल्ड कर लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ड्यू टू Biometric Verification उनका रिज़ल्ट जो है रोक लिया जाएगा। लेकिन जैसे ही रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जाएगा उसके तुरंत कुछ दिन बाद ही उन्हें दोबारा Biometric Verification का मौका दिया जाएगा और उनके Biometric Verification कंप्लीट होने के बाद उनका रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर कर दिया जाएगा। इससे संबंधित मैं अपने वीडियोस जो है आपके चैनल पर शेयर करूंगा, तो इसलिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़िएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है, यूज़फुल लगती है, तो प्लीज़ उसे लाइक ज़रूर कर दीजिए करें। और दोस्तों, अब मैं आप एक बात और डिस्कस आपके साथ में करना चाहता हूँ। कुछ चैनल्स ने बताया है कि अब की बार 86 जर्नल वाला हो गया है पास और 76 वाला जर्नल एससी कैंडिडेट पास हो गया है। तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, ये एक फेक वायरल न्यूज़ करवाई जा रही है अपने क्लिक बेट्स जो उन्होंने यूज़ किया है, मतलब वो केवल व्यूज़ के लिए ही उन्होंने ये वीडियोस बनाई हैं। दोस्तों, HTET 2022 या कोई भी जैसे HTET होता है, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा संचालित करवाया जाता है, तो उसका पहले से ही फिक्स किया हुआ है कि जनरल कैंडिडेट को 90 मार्क्स वाला ही पास होगा और एससी कैंडिडेट जो है 82 वाला ही पास होगा। इसके अलावा कोई अलग से कोई क्राइटेरिया नहीं है, केवल जो मार्क्स दिए गए हैं उसी अकॉर्डिंग ही एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट है वो तैयार होता है। और दोस्तों, अब सवाल उठता है कि हम आपकी वीडियो बनाए हुए वीडियो पर विश्वास कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, तो मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि Biometric Verification का दोबारा चांस मिलता है या नहीं मिलता है। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, हमने हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ ओपन की हुई है। जैसे ही आप इसे नीचे ड्रैग करेंगे तो यहाँ ये व्हाट्स न्यू आ गए, यहाँ जो न्यूज़ है वो ब्लिंक करती हुई आ रही है, ये इनकी लेटेस्ट न्यूज़ होती है जो वेबसाइट पर डाली जाती है। और दोस्तों आप स्क्रीन पर देख ही पा रहे होंगे, ये देखिए दोस्तों, ये सबसे ऊपर जो आपको अब दिखाई दे रहा है list of 28 candidate iris biometric verification HTET 2021। जी हाँ दोस्तों, HTET 2021 के अभी तक 28 कैंडिडेट और बाकी है जिनका वेरिफिकेशन अभी नहीं हुआ है, जिसके कारण उनका रिजल्ट अभी विदहेल्ड किया हुआ है। ये 28 कैंडिडेट भी जब अपनी Biometric Verification प्रक्रिया पूर्ण करवा लेंगे तो उसके बाद भी इनका रिजल्ट जो है जारी किया जाएगा। तो दोस्तों ये आपके लिए प्रूफ था जो HTET 2022 के कैंडिडेट भी अभी बाकी हैं और उनके, उनको भी अभी मौका दिया जा रहा है। तो इस बात को तो अपने दिमाग से निकाल दीजिएगा कि आपका रिजल्ट जो है डिस्क्वालीफाई हो जाएगा और आपको रिजल्ट आपका भी नहीं मिलेगा। और लेकिन दोस्तों चैनल पर मैं अच्छी अच्छी वीडियो जैसे इससे संबंधित है और हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड से संबंधित अगर आप आगे भी आप ऑथेंटिक अच्छी न्यूज़ चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दूसरे साथियों के साथ में शेयर अवश्य कीजिएगा।